हेलो एवरीवन वेलकम टू आर्पीएसी स्टडी हब आज का दिन भारत के लिए काफी खास है क्योंकि आज ही के दिन यानि 22 जोलाई 1947 को भारती तिरंगे को अपनाये गया था यानि जो मूल स्वरूप है उसको अपनाये गया था तो देख सकते हैं कि हमारा 1921 का जो महत्व के बारे में तिरंगे में रंगो का क्या महत्व है तिरंगे में रंगो का महत्व तिरंगे में समान अनुपात में तीन शेती पटियां है इसमें केसरिया रंग सबसे उपर है सफेद बीच में और हरा सबसे नीचे है ये सभी को पता है केसरिया रंग देश की ताकत को साहस को दर्शाता है सफेद रंग धर्मचक्र के साथ शांती और सक्त्ये का संग्यत देता है हरा देश के शुप्प विकास और वर्वर्ता को दर्शाता है तिरंगे की बनावट और आकार चुपि週 स्क्रीन थोड़ा क्लियर कर लेते हैं फिर हम बात करें भारत का रास्टी द्वज तिरंगा भारत में तिरंगा शब्द भारती रास्टी द्वज को संदर्बित करता है इसके वर्तमान सुरूप को भारत की सविधान सभाने 22 जुलाई करें तीरंगे को पंंगली वेंकेया ने डिजाइन किया था आगर सबसे पहली बार जो तिरंगा है 31 मए 1921 को कांगरेस ने की बार तीन रंग के जंडों को मानेता दी थी इसमें हरा सफेद वर नाल रंग थे वर्ष में तीरंगे में लाल रंग की जगे केशरिया रंग जोड़ा था 1931 में उस समय तिरंगे में अशोग चक्र की जगे चर्खा रखा गया था ठीक है फिर वर्ष 1931 में बने जंडे को ही एक बदलाव के साथ 22 जुलाई 1937 में सविधान सभानी राष्टे दुहज को अंगीकार किया था ठीक है तो फाइनल जो है वह हमारा जो 1931 में जो तिरंगा था बस उसमें जो चर्खा था उसकी जगे जो है चेंज कर दिया गया अशोग चक्र लाया गया मतलब पहले चर्खा था फिर अशोग चक्र इस द्व यानि इस द्वज में जो चर्खा है वह शम्राट अशोग जो है उसके धर्म चक्र से लिया गया है और उसको निगले रंग में दिखाए गया है चोईस तीलिया जो है वह उनको विधी का चक्र भी बोलते हैं इस तरह से यह रादेखो आप देख सकते हैं डाइग्राम में इस तरह से जो है यह शो हुआ चोईस तीलिया इसके अंदर पूरा प्रॉपर मेजिनमेंट के साथ इनको शो किया गया है सवेत पट्टी के बीच में नीले रंग का चक्र है जिसमें चोईस तीलिया होती है यह तीले चहुमों की विकास प्रगर्ती निरंदर्ता और कर्तव प्रगवे का संदेश दिती है इससे अपने घर पर भी फिराया जा सकता है यह हाथ या मशीन में बनाया जा सकता है यह हाथ या मशीन से बनाया सकते हैं लेकिन 24 गंडे के वितर भीतर इसको उधारना होता है बारति दोज सहीता दोजाद दो में इसमिक के नियम दिधारित हैं इसे हाथ या मशीन से बना सकते हैं तिरंगा जुखा कटा या फटा नहीं होना चाहिए जंडे पर कुछ भी बनाना या लिखना गैर कानूनी ह होता है किसी अन्य झण्डे को से उचा नहीं रख सकते हैं विशिष्ट वहनों के अलावा जंडा किसी वहन में नहीं लगा सकते हैं विशिष्ट वहन होते हैं उन्हीं को इसके लिए परमीशन होती है तो उसी तो इसे मरियादी तरीकी से सिधन के इस तो यह नियम जो है कुछ निदारित के गए है तो में स्टेट पी-स मैं पूंच बर्शन तो इंपोर्टन है तो आप इसको अच्छे से तयार कर लेए लिजिये गा, so thank you for watching this video